दोस्तों, पोर्टुलाका या और कोई फूल के लिए सबसे अच्छा खाद अभी बरसात के लिए बना रहे हैं। 200 ग्राम इसमें वर्मी कंपोस्ट ले रहे हैं और 100 ग्राम इसमें सरसों की खली ले रहे हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। हमारे माली लोग से सीखिए कि बरसात में आप क्या खाद दे सकते हैं। बहुत लोग पूछते हैं कि सरसों की खली का खाद दे सकते हैं कि नहीं, ये मैं बताता हूँ आपको। उसमें आपको 100 ग्राम मिलाना है गुड़। ये जो गुड़ है ये फर्मेंटेशन में हेल्प करेगा और ये बहुत अच्छा खाद है। और ये चार दिन आपको फर्मेंट करने के बाद, चार दिन के बाद आपका ये जो फर्मेंटेशन है ये लिक्विड आपको डालना है। कैसे डालना है पूरा वीडियो देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। हर कोई फूल में आप बरसात के दिन में ये दे सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद पानी से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि ये जो तीनों चीज़ है अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। कि इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया हैं और भी कोई जो ऑर्गेनिज्म है ये आपके हेल्प करेंगे इसको प्रमोट करने में और इसको फर्मेंट करने में। सरसों की खली का फर्मेंट भी होगा। चार दिन आपको फर्मेंट करना है। चार दिन बाद का मैं रियल दिखाऊंगा आपको। और ये मिट्टी का घड़ा लिया हुआ है, मिट्टी के घड़े में ये फर्मेंटेशन का जो प्रक्रिया है ये अच्छी तरह से हो सकता है। ये देखिए बन गया है। अब इसको हम करें के इस, इसमें डालेंगे पूरे घड़े में। इसको अच्छी तरह से डाल दीजिए। ये करीब आपको 200 ग्राम इसमें कॉम्पोस्ट है, 100 ग्राम इसमें है सरसों की खली और 100 ग्राम है गुड़। तो ये करीब 400 ग्राम इसमें कंपोनेंट है और इसमें मिलाएंगे दो लीटर पानी। दो लीटर पानी में इसको हम मिक्स करके, अ, फर्मेंट करेंगे, ढक देंगे इसको, कोई भी शेडी एरिया में इसको रख देंगे। और इसको आप मैं दिखाता हूँ कैसे इसको प्रयोग करना है। और आपको हर कोई, अ, प्लांट्स में आप दे सकते हैं। लोग कहते हैं गुड़ देने के बाद चींटी आएगी कि नहीं, बिल्कुल नहीं आएगी। एक दिन तक इसमें फर्मेंट हो जाएगा तो इसमें अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हो जाएगा, तो आपको इसमें चींटियाँ आने की कोई डर नहीं है। तो इस तरह से देखिए इसको घोल लेते हैं। और ये आपको कोई भी फूलों के पौधे में, फल के पौधे में आप डाल सकते हैं, कोई डरने की बात नहीं है। लेकिन इसको इसमें पानी मिला के तरल करना पड़ेगा। पहले हम इसको पानी मिला के फर्मेंट करने के लिए रख देते हैं चार दिन तक। चार दिन के बाद आप इसको, लेकिन आपको एक बात का ध्यान देना है, इसको अच्छी तरह से ढक के रखना है ताकि कोई मक्खी उक्खी वगैरह नहीं घुसे, ताकि ये कीड़ा मकोड़ा का अटैक नहीं आए। और ये देखिए इस तरह से इसको कवर करके रख देते हैं सेमी शेड एरिया में, जहाँ पर हल्की धूप आती हो और हवा का चला चलाते हो, इस तरह की जगह में एक हांडी के ऊपर दूसरी हांडी रख देते हैं। इसको रखने के बाद चार दिन ऐसे होते हैं। हर दिन आप एक बार करके मिक्स कर दीजिएगा। मिक्स करने से क्या होगा, ये अच्छी तरह से ये तैयार हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, इस तरह का जो भी हमारे पास पोर्टुलाका वगैरह है, इसमें देखिए इसमें फूल अब कम आ रहे हैं। अगर एक बार आप खाद देंगे पंद्रह दिन में एक बार, तो आपको ये फूल जो है फूल भर जाएगा। ये काफ़ी सारे हमने हैंगिंग बास्केट लगा दिए हैं पोर्टुलाका के। अब ये खाद देंगे और हर पंद्रह दिन में बाद बाद एक बार करके खाद दे के ये खाद का प्रयोग मैं दिखाता हूँ आपको कैसे ये खाद का प्रयोग करना है। इस तरह से पोर्टुलाका नहीं, ज़रूरी नहीं कि पोर्टुलाका हर कोई फूल में आप दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, चार दिन बाद आपका स्वागत है। और चार दिन बाद ये जो है यहाँ पर लिया हुआ है चार लीटर पानी लिया हुआ है, एक बकेट में चार लीटर पानी लिया हुआ है और चार लीटर पानी में आपको मिलाना है वो जो लिक्विड है, ये फर्मेंट होने के बाद चार दिन बाद जो ये जो लिक्विड है इसको डालेंगे 500 सौ करीब हाफ लीटर हम डालेंगे इसको। हाफ लीटर देख लीजिए कैसे ये डालते हैं और वो पूरा तरीका सीख लीजिए और अच्छी तरह से इसको घोट लीजिए इसी तरह से। इस तरह के देखिए फर्मेंट हो गया है, इसको अच्छी तरह से इसको स्टेयरिंग कर लीजिए, अच्छी तरह से घोट लीजिए। उसके बाद आप 500 सौ करीब आधा मॉग हम इसमें डालेंगे इसमें लिक्विड। फिर उसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एक एक प्लांट में सौ एम एल, दो सौ एम एल डालेंगे और पंद्रह दिन में एक बार आप ये डाल दीजिए। और ये देखिए अब इसमें लेते हैं और मैं अब दिखाता हूँ कैसे कंसिस्टेंसी दिखती है। थोड़ा सा गाढ़ा दबड़ाना है तो इसको आपको पतला करना बहुत ज़रूरी है। और इस तरह से देखिए डाल लेते हैं। डाल लेने के बाद ये तो है पाँच सौ एम एल करीब लेके इसमें हम डाल लेते हैं पानी में। चार लीटर पानी है और इसमें डाल दें। ज़रूरत पड़े तो और भी पतला भी आप कर सकते हैं। और ये जो तैयार बन गया इसको आप डालिए कोई भी पौधे में पंद्रह दिन में एक बार, और आपको कोई भी खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारे जो पोर्टुलाका के पौधे हैं इसमें डाल देते हैं। और डालने के बाद और भी जो बचा हुआ है काफ़ी सारा हमारे पास पोर्टुलाका का गमले जितने हैं हैं और भी यहाँ पर एक मैंडेविला का पौधा है, गुलाब का पौधा है, मुसंडा का पौधा है, इसमें भी थोड़ा थोड़ा हम डाल देते हैं। इस तरह से देखिए थोड़ा थोड़ा हम डाल देते हैं। और डालने के बाद आपको और कोई खाद बरसात में देने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि बरसात में पानी में वैसे भी नाइट्रोजन काफ़ी होता है तो आपको ज़्यादा खाद देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मिक्सचर में इस तरह से ये, चूँकि ये ऑर्गेनिक है, ज़्यादा आप खाद देने की कोशिश मत करें। और इसमें भी देखना भरपूर आपका रिजल्ट आएगा। चलिए देखते हैं और हमारे पास जो हैंगिंग बास्केट है वहाँ पर भी कुछ डाल देते हैं। यहाँ पर मोन्टू घोड़ाई हमारे, इसके पहले जो आप देख रहे थे बलराम मान्ना थे हमारे माली, सीनियर माली, ये मोन्टू घोड़ाई अभी हेड माली है हमारे यहाँ, और वो डालते हैं। इधर देखिए हमने नया मार्केट बागान बनाया है। इधर देखिए इस तरह से भी काफ़ी सारे एक एक जगह हमने टंगा दिया है ये पोर्टुलाका के हैंगिंग बास्केट, उसमें डाल देते हैं। और पंद्रह दिन बाद मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा इसका क्या शानदार रिजल्ट आता है पोर्टुलाका में और कैसे इसका फूल खिलता है। आप हैरान हो जाएंगे कि इस मिक्सचर fertilizer का इसमें क्या अब ज़रूरत पड़े आपके पास नहीं है ये सब तो आप डीएपी दो चार दाने भी दे सकते हैं। हमारे पास कुछ यहाँ पर देखिए नयनतारा है भिनका, और ये सदाबहार में भी कुछ हम डाल देते हैं एक्स्ट्रा जो बचा हुआ है, और सारे फूल में आएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आए। आप इस तरह से बनाइए खाद और पौधे में डालिए। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को नया है तो सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।